नमस्कार दोस्तों, नवरात्रि के दूसरे दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। और आज मैं पहुंच गया हूं चांपा के नज़दीक मदनपुरगढ़, जहां पर स्थित है माता मनका दाई का भव्य मंदिर। यहां पर माता मनका दाई का दो मंदिर है। एक मंदिर में वे दुर्गा और महामाया के साथ विराजित हैं, जिस पर अभी हम हैं, और एक दूसरा मंदिर भी है जहां पर हम थोड़ी देर में पहुंचेंगे। तो लीजिए, घर बैठे दर्शन कीजिए आप। माता मनका दाई साथ में है महामाया और दुर्गा जी। और दोस्तों, अभी हम मंदिर की प्रदक्षिणा कर रहे हैं। जो भी श्रद्धालु आते हैं मंदिर की प्रदक्षिणा करके माता से आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। यहाँ पर आप पहुँचने के लिए janjgir से जो मार्ग चांपा आती है तो आपको ब्रिज क्रॉस नहीं करना है। ब्रिज के पहले से जो रास्ता है मड़वा प्लांट की तरफ, उस रास्ते से आप यहाँ पहुँच सकते हैं। मंदिर बहुत ही प्राचीन है और यह स्थान मदनपुर या मदनपुर गढ़ के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पर ज्योति कलश चढ़ाने वाले भक्तों के नाम हैं, आप देख सकते हैं। नवरात्रि में यहाँ पर काफ़ी चहल पहल होती है। मुख्य मंदिर के साथ ही कुछ और मंदिर स्थापित हैं, जिसमें माता काली का मंदिर और भैरव बाबा का मंदिर प्रमुख है। यहाँ पर एक अड़ियल देव बाबा भी स्थापित हैं। तो अभी हम हैं मनका दाई देवी की दूसरे मंदिर पर, जहाँ पर वे अकेले ही विराजित हैं। दोस्तों, यह मंदिर बहुत प्राचीन है एवं माता का प्रतिमा भी बहुत प्राचीन है, जो काले पत्थर से निर्मित है।
फिर से चलाएगा। चलो भाई चलाओ। हाँ हाँ रुके हूँ, चलो। आठ से।
अगर आप चांपा की तरफ से आते हैं तो यही मंदिर आपको पहले मिलेगा और उसके बाद जो है दूसरा मंदिर मिलेगा। और चलिए हम मंदिर के अंदर प्रवेश कर चुके हैं। मंदिर को नवनिर्मित बनाया गया है, बाकी प्राचीन मंदिर जो है अपनी जगह पर स्थापित ही है।
यह मंदिर जांजगीर चांपा के प्राचीन मंदिरों में से एक है, इसलिए जांजगीर चांपा जिले के वेबसाइट पर भी आप इस मंदिर को देख सकते हैं। यहाँ पर दूर दूर से लोग आते हैं और माता का दर्शन करते हैं। नवरात्रि अभी चल रही है तो यहाँ पर आप बिल्कुल पहुँचें। मंदिर के चारों ओर प्रदक्षिणा करने का स्थान बना हुआ है। लोग मंदिर की प्रदक्षिणा करके माता से आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। यह मंदिर हसदो नदी के किनारे स्थित है। मंदिर बहुत ही बढ़िया प्राकृतिक वातावरण के बीच स्थापित है। आसपास बड़े बड़े पेड़ पौधे हैं, जिसके कारण आसपास का वातावरण बहुत ही बढ़िया सुरम्य रहता है। पास में ही भैरव बाबा का मंदिर स्थापित है। माता का दर्शन करने के पश्चात लोग भैरव बाबा का दर्शन जरूर करने पहुंचते हैं। मंदिर का जो प्रांगण है वो चारों तरफ से हरियाली से घिरा हुआ है। दोस्तों, ये जगह आपको कैसा लगा नीचे ज़रूर कमेंट कीजिए और वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई जगह पर। धन्यवाद।